जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Education Palampur के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। मैं लेकर आया हूं आपके लिए स्पेशल क्लास जो कि हिमाचल ज्ञान, Hindi, current affairs, maths, Indian GK, general science सब मिलेगा एक ही स्थान पर, जो कि Vijaypath Education Palampur की तरफ से आपको जो है प्रोवाइड करवाया जा रहा है। और आप फटाफट जो है लिंक को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में, मित्रों में, कि वो भी हमारी क्लास में जय हिंद करके आ जाएं। और आज की क्लास शाम आठ बजे जो है डेली की तरह मैं आज भी लेकर आया हूं, और आप हमारे साथ जुड़ जाइए और सभी अपने दोस्तों को जो है हमारे साथ जोड़िए कि वे सभी हमारी क्लास में जो है अटेंड कर पाएं और मजा ले पाएं इस क्लास का भी। फटाफट जो है लिंक को शेयर कर दीजिएगा प्यारे बच्चों, क्लास जो है वो मजेदार हो जाए। जैसे ही हमारी क्लासेस जो है वो शुरू हो रही हैं तो मैं सभी बच्चों से और रिक्वेस्ट करूंगा सभी से कि इस लिंक को शेयर कर दीजिएगा कि सभी क्लासेस में अटेंड करें और हम फटाफट जो है क्लास स्टार्ट कर पाएं। जो ये क्लास जो है मेनली स्पॉन्सर्ड है हमारी हिमाचल पुलिस की तैयारी करने वाले बच्चों के लिए, साथ में एचपी पटवारी की तैयारी करने के लिए सभी बच्चों को स्पॉन्सर्ड होगी ये हमारी क्लास। तो फटाफट जो है वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और पहले सवाल के लिए कितने बच्चे तैयार हैं जल्दी से जय हिंद करके मेरे को अभी साथ साथ में भेज दीजिए और हम फटाफट हम क्लास को जो है वो स्टार्ट कर दें। और फटाफट जो है वीडियो को भी शेयर कर लीजिएगा, सभी साथ साथ में अपने दोस्तों को भी शेयर करिए, सभी ग्रुप में फैला दीजिए कि वो सभी हमारे साथ जुड़ जाएं। तो कितने बच्चे तैयार हैं जय हिंद लिख दीजिएगा, जय हिंद लिख दीजिएगा प्यारे बच्चों, जय हिंद लिख दीजिएगा। मैं आपके इंतजार कर रहा हूं जय हिंद का। और स्वागत है आपका संजय कुमार जी, अखिल चौहान, बबू मान, सबका स्वागत है। और क्लास शुरू कर रहा हूं मैं आपकी आप ही से, और सभी से रिक्वेस्ट रहेगी कि जब भी आए रोजाना आठ बजे हमारे साथ जुड़े। पहले सवाल से पहला सवाल हिमाचल ज्ञान का आ गया है, क्योंकि मैंने पहले बता दिया हिमाचल ज्ञान क्लास यानी कि हिमाचल के टॉप टेन क्वेश्चन आ रहे बच्चों, जल्दी से शेयर करिएगा। कसोल, कसोल जो झरना है या चश्मा है ये कहां पर है बताएं। कसोल, चलो कसोल, किस जिले में है कसोल? सभी आंसर कर सकते हैं। बब्बू मान सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। और संजय कुमार कुल्लू, अंशु नेगी, महर्षि मार्कंडा जी की जय, भैया उनकी भी जय, सबकी जय। करेक्ट आंसर रहेगा कुल्लू, कुल्लू ही भैया सबका सही आंसर होगा। कसोल जो झरना है ये कहां पर है? ये है कुल्लू। करेक्ट आंसर देख लेते हैं। हिमाचल प्रदेश के प्रसिद्ध झरने कुल्लू, कुल्लू में वशिष्ठ है, खीर गंगा है, मणिकर्ण है, बहना है। Kangra में भागसूनाथ है, सुलानी है, सुलह है, ज्वालामुखी है। चंबा में धनछो है, धनछो ये आपका मणिमहेश के साथ आया बच्चों। इसके बाद है कालिका है, सतधारा है, ये सतधारा आपका डलहौजी में पड़ता है। ऐसे ही टापरी जो है वो किन्नौर में होता है। हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान बताएं, हिमाचल प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट करिएगा। सबसे छोटा, सबसे छोटा, जल्दी से बताइएगा, आंसर करिएगा। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, सबका आंसर आ रहा है। आ, हमारी एप्लीकेशन पे बहुत से आंसर आ रहे हैं।
मिस्टर रमेश कुमार का है, मिस्टर अजय कुमार का है, मिस्टर संतोष कुमार का है, बिल्कुल सही आंसर जा रहे हैं। मैं सभी से कहूंगा कि भैया आंसर जल्दी जल्दी दीजिएगा। सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान सिंबलबाड़ा राष्ट्रीय उद्यान, सिंबलबाड़ा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो Himachal Pradesh का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है प्यारे बच्चों। तो राष्ट्रीय उद्यानों के लिए भी नोट कर लीजिएगा। प्रसिद्ध कुल्लू का जो है great Himalayan national park, Kheer Ganga और इंद्र किला जो है ये कुल्लू में है। लाहौल स्पीति में कौन सा है? पिन वैली है, यहाँ पर ब्लू शिप पाई जाती है, ब्लू शिप पाई जाती है, याद रखिएगा सभी। सिरमौर में सिंबलवाड़ा है जो कि पौंटा घाटी में है। कहां पे है? सिरमौर की पौंटा घाटी में। ये घने साल के जंगलों में पाया जाता है, साल के वृक्ष पाए जाते हैं यहाँ पर, उनमें पाया जाता है प्यारे बच्चों। अगला सवाल, त्रिगत यानी कि Kangra से निकलने वाली सबसे छोटी रियासत कौन सी थी? त्रिगत की सबसे छोटी रियासत कौन सी थी? सभी कमेंट करें, साथ साथ में आंसर देते रहें। त्रिगत की सबसे छोटी गुलेर के साथ जा रहे हैं, कुछ ए ततारपुर के साथ जा रहे हैं, करेक्ट आंसर रहेगा वो है कुटलैहड़। कुटलैहड़ जो रियासत है ये Kangra की सबसे छोटी रियासत है प्यारे बच्चों। अनु ठाकुर भी आए हैं, ए ऑप्शन दे रहे थे। मुनीष राणा कुटलैहड़, बिल्कुल सही मुनीष राणा का आंसर है। बहुत प्यारे बच्चे, और मैं कहूंगा कि हमारी क्लास जो है वो पूरी लगाइएगा आज और बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। अब रियासतों से जुड़ा है, पाणिनि की अष्टाध्यायी में त्रिगत का को आयुध जीवी संघ भी कहा गया है। याद रखिएगा, आयुध जीवी संघ किस रियासत को कहा जाता है या कहा गया है या किस बुक में कहा गया है, ऐसे पूछ सकते हैं। थॉमस कोरियाट 1615 में और हेवेनोट 1666 में, मूरक्राफ्ट 1832 में और बिगने 1835 में, ये सभी Kangra आए हैं, Kangra के यात्री हैं, याद रखिएगा। कौन कौन से यात्री हैं, याद रखने वाली जरूरत। त्रिगत रियासत के संस्थापक जो थे वो कौन थे? भूमिचंद। और Kangra किले या शहर का निर्माण जो है वो सुशर्मा ने करवाया। ये दोनों अलग अलग है। Kangra यानी कि त्रिगत रियासत की स्थापना जो है वो भूमिचंद ने की है और Kangra किले या शहर को किसने बसाया है? सुशर्मा ने। प्यारे बच्चों, तो Kangra के ऊपर ही आगे हैं। सुशर्मा चंद त्रिगत रियासत के दो सौ चौंतीसवें राजा थे। इन्होंने महाभारत में कौरवों के साथ जो है इसका साथ दिया था, उनके साथ युद्ध किया था। नेक्स्ट, महमूद गजनवी ने 1009 में Kangra पर आक्रमण किया था। तब Kangra का राजा कौन था? जगदीश चंद था। जगदीश चंद जब थे तो उन्होंने आक्रमण किया था, किसने? महमूद गजनवी। उत्तवी के द्वारा, उत्तवी एक इतिहासकार है, उनकी पुस्तक में तारीख यामिनी में Kangra को भीमकोट भी बुलाया गया है, पुकारा गया है, बताया गया है। प्यारे बच्चों, भीमकोट किसका नाम है? यह भी Kangra का ही नाम है। किसने कहा है? उत्तवी ने कहा है। किसने कहा है प्यारे बच्चों? उत्तवी ने कहा है। जल्दी से आंसर दीजिएगा। अगला सवाल आ चुका है, चंद्रताल झील किस जिले में स्थित है? चंद्रताल झील किस जिले में स्थित है? सभी कमेंट करिएगा। और मैं बताऊं आपको कि आपका ये जो क्वेश्चंस का है ये रोजाना 8 बजे आपकी क्लास लगती है और सभी सब्जेक्ट्स आपको मिलने जा रहे हैं या मिल रहे हैं। आप हमारे साथ टॉप 10 क्वेश्चंस डेली लगाइए, आपको कहीं इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। घर में बैठिए, पूरा दिन तैयारी करिए, शाम को हमारे साथ फ्री ऑफ कॉस्ट अपने साथ क्लास लगाइए और अगर कोई डाउट आए तो हमारे साथ जो है वो शेयर करें अपनी जो भी बातें हैं। चंद्रताल झील किस जिले में स्थित है? चंद्रताल झील जो है वो है लाहौल स्पीति में प्यारे बच्चों, लाहौल स्पीति में ये स्थित है। लाहौल स्पीति इसका करेक्ट आंसर रहेगा। चंद्रताल झील के ही बारे में बताता हूं। चीनी यात्री हेन सांग ने इस झील को लौहित्य सरोवर भी कहकर पुकारा था। क्या कहा था? लौहित्य सरोवर के नाम से चीनी यात्री किसने जो है चंद्रताल झील को बुलाया था? हेन सांग आंसर आएगा। चंद्रताल झील जो है 2005 में रामसर साइट घोषित की गई है। रामसर साइट इसको घोषित किया गया है 2000 रामसर, सॉरी सामसर नहीं, रामसर साइट जो है वो इसको घोषित किया था। ये झील हिमाचल प्रदेश की पहली झील है जो कि डाक टिकट पर प्रिंट हुई है। हिमाचल की कौन सी झील है जो कि डाक टिकट पर प्रिंट भी हुई है? तो वो भी चंद्रताल झील ही है प्यारे बच्चों। ये झील लाहौल और स्पीति दोनों स्थानों को आपस में भी जोड़ती है, एक तरफ लाहौल है, दूसरी साइड स्पीति है। अगला सवाल, हिमालयन बॉटेनिकल गार्डन किस जिले में स्थित है? हिमालयन बॉटेनिकल गार्डन कहां पर स्थित है? अपना आंसर साथ में दीजिएगा। अनु ठाकुर बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, कुफरी शिमला के साथ आए हैं और बिल्कुल सही आंसर प्यारे बच्चों, कुफरी शिमला, कुफरी शिमला जो है वो बिल्कुल सही आंसर है इसका, कुफरी शिमला। सिया शर्मा आए हैं, वो भी बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, बी ऑप्शन कुफरी शिमला। दरन घाटी वन्य जीव अभयारण्य, अभयारण्य पर जरूर एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, और घाटियों पर वन्य जीव अभयारण्य कहां पर है? दरन, दरन घाटी वन्य जीव अभयारण्य। सभी से रिक्वेस्ट रहेगी वीडियो अच्छी लगे तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा, लाइक बटन जरूर दबाइएगा। दरन घाटी वन्य जीव अभयारण्य कहां पर स्थित है? शिमला में है, सिरमौर में है, कुल्लू में है, मंडी में है। ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं बिल्कुल संजय कुमार जी, आपका बिल्कुल answer Shimla, B option, B option Shimla इसका सही आंसर है। शिमला में दरन घाटी जो है वो स्थित है। मनीष राणा आंसर दे रहे हैं शिमला। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जाने से पहले अभयारण्य देख लेते हैं। दिलीप और असरंग और रक्षम या छितकुल कहां पर है? ये किन्नौर में है। मजाथल, चैल, शिली कहां पर है? सोलन में है। नांगली, शिकारी देवी या नागरू कहां पर है? मंडी में है। गोविंद सागर और नैना देवी कहां पर है? ये बिलासपुर में है प्यारे बच्चों, कहां पर है? बिलासपुर में है। अगला है शोंग टोंग जल विद्युत परियोजना। शोंग टोंग जल विद्युत परियोजना कहां पर स्थित है? सभी आंसर करिएगा। शोंग टोंग जल विद्युत परियोजना कहां पर स्थित है? सभी अपना आंसर कमेंट करिएगा। शोंग टोंग जल विद्युत परियोजना कहां पर स्थित है? शोंग टोंग जल विद्युत परियोजना कहां पर स्थित है? इस नदी पर है तो करेक्ट आंसर रहेगा वो है सतलुज नदी पर। सतलुज नदी जो है वो इसका सही आंसर है। मनीष शर्मा आए हैं हमारी क्लास में, का भी स्वागत है। मनीष राणा आंसर दे रहे हैं, किन्नौर में जा रहे हैं, और राजू नेगी दे रहे हैं आंसर। हाँ जी हाँ जी, इस सतलुज जो है वो इसका सही आंसर है। जल विद्युत परियोजनाओं को याद करिएगा आप। शोंगटोंग, नाथपा झाकड़ी जो कि सबसे बड़ी है, संजय या भावा, भावा नदी पर ही बनी है, ये कहां पर है? किन्नौर में है। शानन जो सबसे पुरानी है ये कहां पर है? जोगिंदर नगर में है। बस्सी कहां पर है? ये मंडी में है, ये भी जोगिंदर नगर के साथ में ही है। रोंग टोंग लाहौल स्पीति में, ये दुनिया की सबसे ऊंचाई पर स्थित जो है परियोजना है और स्पीति नदी पर ही बनी हुई है। लाजी जहां पे डैम पर, जहां पर अभी ब्यास नदी पर बनी है, यहां पर आपका इस बार स्लाइडिंग भी हुई थी। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार प्राप्त करने वाले, पुरस्कार है ये, पुरस्कार प्राप्त करने वाले हिमाचल के एकमात्र शिक्षक विजय कुमार किस जिले से संबंधित हैं? बताएं। राष्ट्रीय शिक्षक पुरस्कार प्राप्त करने वाले हिमाचल के एकमात्र शिक्षक विजय कुमार कहां से जुड़े हैं? बताएं आपका आंसर क्या होगा। भैया Kangra वालों भूल मत जाना, हमीरपुर के साथ जा रहे हैं, कुल्लू है, मंडी है, Kangra है, कुल्लू है, क्या ऑप्शन रहेगी? सही आंसर रहेगा वो है Kangra. Kangra जो है वो इसका बिल्कुल सही आंसर है प्यारे बच्चों, Kangra बिल्कुल सही आंसर है।
कुल्टी नामक ग्लेशियर किस जिले में स्थित है? कुल्टी नामक ग्लेशियर किस जिले में स्थित है? किन्नौर, शिमला, लाहौल स्पीति या सोलन? अभिषेक अंगारिया भी आए हैं। सी ऑप्शन बब्बू मान ने दे दिया है, बब्बू मान आगे हैं, उनका बिल्कुल सही आंसर लाहौल स्पीति में जो है कुल्टी नामक ग्लेशियर जो है जिले में स्थित है। लाहौल स्पीति में, लाहौल स्पीति में सिया शर्मा का बिल्कुल सही answer C option, Munish Rana का बिल्कुल सही, संजय कुमार जी का बिल्कुल सही आंसर। सबको मुबारकबाद। मैं अब बोलूंगा कि आपके 10 में से ये 10 सवाल पूछे थे तो 10 में से कितने नंबर आए हैं रे भैया, जरूर बताइएगा मुझे, 10 में से कितने आंसर ले लिए हैं रे। अब मैं बताता हूं ग्लेशियर, हिमाचल प्रदेश के ग्लेशियरों के नाम याद रखिएगा, केफांग, कोलूनाग, लंगर प्रसाद, Neelkanth, Mulikla, lady of the Keylong, most important रहेगा बच्चों, लेडी ऑफ द केलांग बहुत बार पेपरों में पूछे जाने वाला है। दिंग कर्मो, तापन, ये सभी लाहौल स्पीति के जो हैं ग्लेशियर के नाम है। नेक्स्ट, दुधोधन, ब्यासकुंड, पार्वती, ये कुल्लू के हैं। बादल और तंतगिरी कहाँ के हैं? Kangra के हैं। बसपा और गारा कहाँ के हैं? किन्नौर। चंद्रनाहन कहाँ के हैं? शिमला के ग्लेशियर हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट ग्लेशियर हो रहे हैं प्यारे बच्चों, कॉपी पेंसिल साथ में रख लो और साथ में नोट भी कर लेना मेरे भैया। तो कैसा रहा आपका हिमाचल जीके? सबका सही रहा? जरूर कमेंट करिएगा अपना अपना। अब हमारे हिंदी के सवाल, यानी कि हिंदी की क्लास होने जा रही है। हिंदी की क्लास में देखते हैं आपका ज्ञान। इसी प्रकार से हमारे सारे सब्जेक्ट्स चलेंगे और सभी सब्जेक्ट्स को आप लगाएंगे और किसी न किसी दिन हमारा जब सुक्खू भाई जागेगा ना तो उस दिन हमारी भर्ती निकलेगी, तो हमारा पेपर भी उसी दिन क्लियर हो जाएगा, क्योंकि एक नया ड्राइवर और एक एक्सपीरियंस ड्राइवर में जो है वो फर्क होता है। पहला सवाल, निम्नलिखित में से अंतस्थ व्यंजन कौन सा है? अंतस्थ व्यंजन बताएं, अंतस्थ व्यंजन बताएं। और बिल्कुल सही आंसर फटाक करके आंसर देने वाले पहले व्यक्ति कौन है? वो है संजय कुमार। संजय कुमार का आंसर बिल्कुल सही। आफ्टर then Munish Rana का आंसर सही है। यो यो जो है बिल्कुल सही है। मैं सभी फ्रेंड से रिक्वेस्ट करूंगा कि सभी फटाफट जो है वीडियो को लाइक शेयर तो किया करो मेरे भैया, मगर साथ में जो है कमेंट भी किया करो। वीडियो को देखते हैं मगर कमेंट नहीं करते हैं। मैं बोलूंगा कि अपना आंसर जो है वो प्रैक्टिस करें, चुप ना बैठें। अगला सवाल, जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले कहां वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? जहां वाक्य की गति अंतिम रूप ले ले वहां किस चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? सभी आंसर दीजिएगा और सभी का आंसर सही और फास्ट आंसर देने वाले जो व्यक्ति हैं वो हैं सिया शर्मा। उसके बाद संजय कुमार, बब्बू मान, अनु ठाकुर, अभिषेक सिंघानिया, मुनीष राणा, Sanjay Kumar and V S act club, सबका बिल्कुल सही। पूर्ण विराम क्या होता है? पूर्ण विराम। बहुत बढ़िया आंसर है आप सबका। अगला सवाल, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है? शुद्ध वर्तनी वाला शब्द। सी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं सिया शर्मा, बहुत बढ़िया से। अनु ठाकुर ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। बताएं आपका क्या आंसर होगा। यहां पे बहुत थोड़ा सा ही अंतर है, दो ऑप्शन तो ए और सी में तो बस थोड़ा थोड़ा ही डिफरेंस है, और बी और डी में भी वही आंसर की ऑप्शन है, तो डिफरेंस किसमें होगा? सभी आंसर दें।
करेक्ट आंसर रहेगा ए ऑप्शन, बिल्कुल सही। सिया शर्मा जिन्होंने सबसे पहले आंसर दिया था ए ऑप्शन उत्तरदायी, सबका आंसर ए ऑप्शन। अनु ठाकुर का बिल्कुल सही आंसर, मुनीष राणा का, संजय कुमार का, सबके आंसर बिल्कुल सही, बब्बू मान का सही, बिल्कुल सही। संगम शब्द किस तरह से अशुद्धि है? संगम शब्द में किस तरह की अशुद्धि है बताएं, आंसर दीजिएगा। अशुद्धियों से जुड़े हुए सवाल हैं, अपने अपने आंसर जो है वो देखते रहिए सभी साथ साथ में, और वीडियो को भी शेयर करिए। P X club A option के साथ जा रहे, जा रहे हैं, बिल्कुल सही सिंघानिया साहब, बिल्कुल सही भैया, नदौन से हैं सुक्खू सरकार, बस सब बर्बाद। अनुनासिक, अनुनासिक जो है वो ये अशुद्धि है संगम की। अगला सवाल, मनोबल में कौन सी संधि है? बताएं, मनोबल में कौन सी संधि है? सी ऑप्शन दे दिया है मनीष राणा ने, संजय कुमार ने, बहुत बढ़िया भैया। सभी से मेरी रिक्वेस्ट रहेगी साथ साथ में आंसर देते रहें, देते रहें। विसर्ग बिल्कुल सही, अभिषेक सिंघानिया, नवीन भंडारी, सी ऑप्शन आते ही सिक्स मार दिया भंडारी जी। और V S club C option, Siya Sharma B के साथ जा रहे, स्वर नहीं है, विसर्ग है, ये विसर्ग है। बहुत बढ़िया आंसर है, सबके आंसर बहुत बढ़िया है। नेक्स्ट, रीति अनुसार शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? सभी से कमेंट करिएगा, रीति अनुसार शब्द का संधि विच्छेद क्या होगा? सभी कमेंट करिएगा, रीति अनुसार अपना अपना आंसर भी मैच करिएगा। ए बी सी डी चार ऑप्शंस, तो correct answer is A option, रीति प्लस अनुसार, रीति प्लस अनुसार। बब्बू मान, मुनीष राणा, सभी के आंसर बिल्कुल सही। सौरभ शर्मा बिल्कुल सही आंसर। काजल ठाकुर बी ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, ए ऑप्शन होगी भैया। और सिया शर्मा ए ऑप्शन बिल्कुल सही आंसर है आप सबके। अगला सवाल, जिस सामाजिक शब्द में पूर्व पद और उत्तर पद गौण होते हैं और तीसरा पद प्रधान होता है, वहां कौन सा समास है? वहां पर कौन सा समास है? बहुव्रीहि के साथ जा रहे हैं हमारे अभिषेक सिंघानिया, और आपको मालूम है अभिषेक जी बिल्कुल सही आंसर निकालते हैं, जब निकालते हैं तो भैया त्राही त्राही कर देते हैं आप, त्राही त्राही, या बिल्कुल अच्छे से आप तैयारी कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। इसीलिए मैं कहूंगा कि नया ड्राइवर और पुराने ड्राइवर में तो भैया फर्क होता है, यही फर्क होता है, इसीलिए नए ड्राइवर रह जाते हैं पीछे और पुराने ड्राइवर जो है वो गाड़ी निकाल लेते हैं जोखिम भरे रास्तों से। विग्रह की दृष्टि से दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प अनुचित है? वन में बास, देश पर निकाला, जल में की धारा, चंद्र का प्रकाश। देखो फिर से आंसर सही निकाल रहे हैं अभिषेक सिंघानिया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। देश पर, पर निकाला, देश पर निकाला, ये है, ये अनुचित शुद्धि है। देश पर निकाला, देश से निकाला नहीं है, देश पर निकाला है। सौरभ शर्मा ने भी बी ऑप्शन के साथ गए हैं, सिया शर्मा भी बी ऑप्शन बहुत अच्छा है, मुनीष राणा का बहुत अच्छा आंसर है, सभी के आंसर बिल्कुल सही आंसर है प्यारे बच्चों। थाली का तत्सम रूप क्या है? थाली का, हाँ, देश से निकाला, बिल्कुल सही।
बिल्कुल अभिषेक सिंघानिया आप सही बोल रहे हैं, पर की जगह से लगना था। आप बहुत ही सही हैं, आप एक्सपीरियंस ड्राइवर हैं, मैंने बोल दिया ना, ध्यान रखिए अपना, बस नए नए जो होते हैं इनसे थोड़ा सा ध्यान रखिए, बस एक बार हमारा नंबर आने दीजिए। करेक्ट आंसर रहेगा वो है थाली का स्थाली तत्सम। क्या है? ए ऑप्शन स्थाली, ए ऑप्शन स्थाली है, थाली का नहीं स्थाली। अंतिम सवाल, अनुग्रह शब्द का विलोम बताएं। अनुग्रह शब्द का विलोम बताएं। सभी से कहूंगा जल्दी जल्दी अपना आंसर देते रहें। अनुग्रह शब्द का विलोम बताएं। आज आपके 10 में से कितने नंबर आए जरूर बताइएगा। 10 सवाल हुए हैं ये, 10 सवाल में से आपके कितने सही होते हैं अपने मार्क्स जरूर लगाइएगा। करेक्ट आंसर रहेगा वो है बी ऑप्शन विग्रह। बी ऑप्शन विग्रह जो है वो बिल्कुल सही आंसर है प्यारे बच्चों आप सबका। 8 में से 10, सॉरी 10 में से 8, बहुत अच्छा आंकड़ा है। मनीष राणा 9 में 9 नंबर 10 में से बिल्कुल सही है। मैं सभी को कहूंगा ऐसे ही अपने टेस्ट डेली हमारे साथ लगाइए, आपकी खुद आप में कॉन्फिडेंस लेवल इंक्रीज हो जाएगा। सरकारी नौकरी के लिए ही हम तैयारी करवा रहे हैं, आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आए हैं, वो है अब करंट अफेयर से जुड़े हुए। तो करंट अफेयर से जुड़े हुए क्वेश्चंस के लिए वीडियो को जरूर लाइक जरूर करिएगा प्यारे बच्चों। पहला सवाल, हाल ही में हिमाचल प्रदेश के किस प्रतिष्ठित व्यक्ति को change makers of the year 2023 पुरस्कार मिला है? Change maker of the year पुरस्कार मिला है, बताएं आप 2023 का चेंज ऑफ द ईयर पुरस्कार किसे मिला है? सभी सुक्खू के साथ गए हैं, बहुत बढ़िया भैया, Sukhvinder Singh Sukhu, B option, B option, बहुत बढ़िया, सुखविंदर सिंह सुक्खू, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सभी जल्दी से अपने अपने सुक्खू भाई को याद कर लो भैया, सभी साथ साथ में बने रहिएगा इस चैनल पे, साथ साथ में B option Sukhvinder Singh Sukhu. Next जाने से पहले इसकी डिटेल याद रखिएगा। बिजनेस मैगनीज आउटलुक की जो मैगजीन है, ये बिजनेस मैगजीन आउटलुक की सूची में जो है शामिल होने वाले हिमाचल प्रदेश के इकलौते सीएम बने हैं, क्योंकि इन्होंने मानसून के मौसम के दौरान बहुत योगदान दिया है। मानसून यानी कि जब बारिशें हुई थी, तबाही हुई थी, तब इन्होंने बहुत ज्यादा योगदान दिया था, इसलिए आउटलुक जो मैगजीन है उसमें इनका नाम आया है। ठीक है जी। किस राज्य में सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी बनाने का विधेयक जो है संसद में पास कर दिया गया है? कहां पर ट्राइबल यूनिवर्सिटी बनाने का, सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी, जैसे आपकी सेंट्रल यूनिवर्सिटी होती है वैसे ट्राइबल यूनिवर्सिटी बनाएंगे, कहां पर बनने जा रही है आपके हिसाब से? बिल्कुल सही, नवीन भंडारी, भंडारी ने भंडार लगा दिया भैया, बिल्कुल सही भैया, तेलंगाना बिल्कुल सही आंसर है इसका। तेलंगाना में जो है ट्राइबल यूनिवर्सिटी यानी कि सेंट्रल ट्राइबल यूनिवर्सिटी जो है वो खोलने जा रही है केंद्र सरकार, और संसद ने इसको विधेयक को जो है वो पारित भी कर दिया है। अगला सवाल, भारत का पहला शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान, वैज्ञानिक अभियान जो है याद रखिएगा किस शहर में शुरू हुआ या शुरू किया गया है? वैज्ञानिक अभियान, शीतकालीन अभियान या शीतकालीन वैज्ञानिक अभियान। राजू नेगी सी ऑप्शन दे रहे हैं, नई दिल्ली के साथ गए हैं और बिल्कुल सही सवाल राजू नेगी का, बिल्कुल सही पहला आंसर आपका, सिया शर्मा का बिल्कुल सही है। सौरभ ए के साथ आ रहे हैं, मैं बोलूंगा मुंबई नहीं है, नई दिल्ली है इसका, न्यू दिल्ली, बिल्कुल सही। संजय कुमार जी अपना अपना प्रैक्टिस करने के लिए नोट भी कर लीजिएगा, सभी से रिक्वेस्ट रहेगी क्वेश्चंस को जरूर नोट करिएगा। और पीडीएफ पाने के लिए जो है आप हमें फॉलो कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम पर। टेलीग्राम में आपको ये पीडीएफ जो है वो मिल जाएगा, क्योंकि व्हाट्सएप पर भेजना थोड़ा मुश्किल होता है, तो टेलीग्राम पर आपको ये मिल जाएगा, आप हमें वहां से जो है इसको प्राप्त कर सकते हैं क्लास के साथ ही साथ। 18 दिसंबर 2023 को केंद्रीय पृथ्वी विज्ञान मंत्री द्वारा जो है किरेन रिजिजू ने जो है नई दिल्ली में पृथ्वी विज्ञान मुख्यालय से आर्कटिक के लिए जो है भारत का पहला शीतकालीन विज्ञान अभियान शुरू किया है। इस अभियान का उद्देश्य पूरे वर्ष नॉर्वे के स्वालबार्ड में स्थित भारतीय अंतरिक्ष स्टेशन माद्री को संचालित करना है। नेक्स्ट सवाल, मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया है? मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्य, कार्यक्रम किसके द्वारा शुरू किया गया है? प्यारे बच्चों सभी आंसर दीजिएगा। मुख्यमंत्री फेलोशिप करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा वो है सही उत्तर प्रदेश। मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम कहां पे शुरू होगा? उत्तर प्रदेश में स्थित होगा, जो कि युवाओं को रोजगार देने के लिए यूपी में के में जो है या यूपी के मुख्यमंत्री फेलोशिप कार्यक्रम शुरू किया गया है। इस कार्यक्रम के तहत विकास योजना मॉनिटर और प्रबंधन से युवाओं को जोड़ना है, याद रखिए। हिमाचल प्रदेश की पहली ऑनलाइन पूजा प्रणाली दिव्य पूजा प्रणाली का शुभारंभ किस जिले में किया गया है? दिव्य पूजा प्रणाली कहां पर शुरू की गई है? ऑनलाइन है दिव्य पूजा प्रणाली। काजल शर्मा ए ऑप्शन के साथ जा रहे हैं, शिमला के साथ जा रहे हैं। मैं Kangra भी है, किन्नौर थोड़ा दूर भाग गया ये, चंबा भी है और किन्नौर ऑप्शन डी ऑप्शन भी है। सभी अपना अपना आंसर साथ में दीजिएगा, सभी आंसर साथ में दीजिएगा। क्या आंसर होगा? शिमला, Kangra, चंबा या किन्नौर? करेक्ट आंसर रहेगा वो है बी ऑप्शन Kangra. Kangra जो है बच्चों यहां पर दिव्य पूजा प्रणाली जो है वो Kangra में स्थित है। विभिन्न शक्तिपीठों में जैसे कि ज्वालाजी, ब्रजेश्वरी आदि में यह सुविधा उपलब्ध है। Kangra temple dot H P dot G O V dot in site पर जाकर आप इस सुविधा का लाभ ले सकते हैं। इसमें आपको ऑनलाइन मंदिर के दर्शन, प्रसाद और दान करने आदि की सुविधा भी प्राप्त है। आपको कहां पे जाना है बच्चों, याद रखिएगा, इस वेबसाइट पे विजिट करें, ऑनलाइन जो है दर्शन कर सकते हैं Kangra के शक्तिपीठों के। Kangra में जितने भी शक्तिपीठ, बहुत अच्छी सुविधा है ये भी। अगला सवाल, 1 जनवरी 2024, कुछ ही दिन रह गए प्यारे बच्चों, 1 जनवरी 2024 को देश का पहला पोलारिमेट्री मिशन किस लॉन्च व्हीकल से लॉन्च होगा? सभी बताइएगा कहां से ये लॉन्च होगा?
करेक्ट आंसर क्या रहेगा? बहुत बढ़िया, अजय कुमार का आंसर बिल्कुल सही है, रवि कुमार का आंसर सही है, रमेश कुमार का आंसर सही है, पूजा भट्ट का आंसर सही है, बिल्कुल सही। P S L V fifty eight, P S L V fifty eight, आप बहुत अच्छा आपका ज्ञान है। P S L V fifty eight इसका सही आंसर है प्यारे। ये मिशन जो है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र यानी कि श्री हरिकोटा से ही लॉन्च होना है। ये भारत का पहला और दुनिया का दूसरा पॉली पोलारिटीमेट्री मिशन है, जहां पे इसरो और आरआरआई मतलब रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट बेंगलुरु कर्नाटक के सहयोग से जो है वो विकसित किया जा रहा है प्यारे बच्चों। तो नोट कर लीजिएगा, क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हो। किस मंत्रालय ने एक सूचना शिक्षा और संचार अभियान शुरू किया है? कौन से मंत्रालय ने जो है एक सूचना शिक्षा और संचार मंत्रालय ने शुरू किया है? बताएं आप सभी। Ministry of Tribal Affairs, Ministry of Finance, Ministry of Education and Ministry of Information. A B C D, चार ऑप्शंस है प्यारे बच्चों। A B C D, D option के साथ जा रहे हैं, पर इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा? वो रहेगा सीमा शर्मा, बिल्कुल सही। सीमा जो है इनका बिल्कुल सही। Ministry of Tribal Affairs, Ministry of Tribal Affairs के द्वारा जो है सूचना शिक्षा और संचार अभियान शुरू। नोट रखिएगा, याद रखिएगा। राहुल कुमार भी आए हमारी क्लास में। ये है महत्वपूर्ण योजनाएं, नोट करिएगा। कृषक मंत्री योजना है मध्य प्रदेश सरकार की, ग्रामीण आवास योजना है छत्तीसगढ़ की, सुख आश्रय योजना जो है यानी कि सुख से समझ सकते हैं कितना सुख मिल रहा है, हिमाचल प्रदेश की है। युवा मितान परिवहन योजना है छत्तीसगढ़ की, लेक लकड़ी योजना है महाराष्ट्र की है। ये योजनाएं हैं जो कि महत्वपूर्ण योजनाएं पेपरों में पूछी जाती हैं, ध्यान रखिए। अयोध्या रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? अयोध्या रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? बताएं प्यारे बच्चों, अयोध्या रेल का नाम बदलकर क्या रखा गया है? जल्दी से आप अपना आंसर जो है वो दीजिएगा। अयोध्या रेलवे स्टेशन का क्या नाम रखा गया? करेक्ट आंसर क्या रहेगा? करेक्ट आंसर रहेगा अयोध्या धाम, सी ऑप्शन बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। अमित भट्ट का आंसर बिल्कुल सही, अयोध्या धाम, अयोध्या धाम। ये हमारे कुछ बच्चे हैं जो कि हमारी एप्लीकेशन के माध्यम से आंसर दे रहे हैं, बिल्कुल सही है, अयोध्या धाम। ये 22 जनवरी को जो है राम मंदिर की प्रतिष्ठा समारोह से पहले अयोध्या के पुनः विकसित रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर अयोध्या जंक्शन से अयोध्या धाम कर दिया गया है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 30 दिसंबर को बदले हुए रेलवे स्टेशन का उद्घाटन भी करना है, याद रखिएगा, यानी कि परसों जो है वो 30 दिसंबर को जो है वो इसका उद्घाटन भी करेंगे प्यारे बच्चों। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। हाल ही में जीपीएनआई समिट 2023 कहां आयोजित? जीपीएआई, जीपीएआई समिट कहां पर आयोजित हुई? सभी आंसर साथ साथ में दे सकते हैं। जीपीएआई समिट 2023 कहां पे हुई थी? ग्लोबल पार्टनरशिप ऑन आर्टिफिशियल, मुंबई है, नई दिल्ली है, कोलकाता है या कान? क्या आंसर होगा?
करेक्ट आंसर रहेगा वो है नई दिल्ली। प्यारे बच्चों, नई दिल्ली, नई दिल्ली जो है बी ऑप्शन संजय कुमार ने दिया था, अनु ठाकुर ने आंसर दिया था, बिल्कुल सही आंसर है, नई दिल्ली में आयोजित हुई थी। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नई दिल्ली में भारत मंडप, अ, मंडपम में जो है global partnership of artificial intelligence शिखर का जो है वो सम्मेलन का उद्घाटन करे या किया। उनका उद्देश्य कृत्रिम, अ, बुद्धिमत्ता से जुड़ी हुई प्राथमिकताओं पर अत्याधुनिक अनुसंधान और व्यवहारिक गतिविधियों में मदद करके एआई यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिद्धांत और व्यवहार के बीच का अंतर करना, डिफरेंस करना। किस बैंक ने हीरा उद्योग के लिए, के लिए प्रथम प्रोग्राम शुरू किया है? दोबारा रिपीट हो गया है। तो के लिए प्रथम प्रोग्राम शुरू किया है ICICI bank, HDFC bank, Indus bank या एसबी? आंसर रहेगा IndusInd bank, sorry IndusInd bank. Correct answer C option, IndusInd bank ने जो है शुरू किया है ये प्रोग्राम। ये था आपका करंट अफेयर। आप सरकारी नौकरी की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारे अग्निवीर भारतीय सेना में अभ्यास पेपर 10 ओरिजिनल पेपर्स और 5 मॉडल टेस्ट पेपर बाय कर सकते हैं ओनली 49 रुपीज में Vijaypath गवर्नमेंट ऐप पर या हमारी वेबसाइट पे विजय, Vijaypath Education डॉट कॉम पर जाएं, वहां से भी ये परचेज कर सकते हैं। अगले सवाल हमारे गणित से यानी कि मैथमेटिक्स के हैं। सभी बच्चों से मेरी रिक्वेस्ट रहेगी कि मैथमेटिक्स की क्लास में जो है अच्छे से जो है आप तैयारी पर आ जाएं। मैं आपको तैयारी जो है वो अच्छे से करवा दूंगा। आपने कुछ नहीं करना है, आपने सिर्फ हमारे साथ बने रहना है और कॉपी पेंसिल साथ में रखना है और कॉपी पेंसिल लेकर बैठ जाइए। मैथमेटिक्स की क्लास शुरू होने वाली है आपके लिए, आपकी डिमांड पर। पहला सवाल, सबसे बड़ी और सबसे छोटी, सबसे बड़ी और सबसे छोटी जो है छोटी दो अंकों की अभाज्य संख्या के अंतर की गणना कीजिए। क्या आंसर होगा आपके हिसाब से? अंतर यानी कि डिफरेंस निकालना, मैं रेड कलर ही ले लेता, ठीक है, का अंतर ज्ञात करना है। कैसे करेंगे? दो अंकों की सबसे पहले बड़ी अभाज्य संख्या, बड़ी कौन सी हुई अभाज्य संख्या? वो हुई 97, ठीक है। उसके बाद दो अंकों की सबसे छोटी अभाज्य संख्या जो है वो 99 हुई, ये छोटी होगी, ठीक है भैया। अब उन्होंने पूछा था दोनों का डिफरेंस कितना है, तो दोनों को माइनस कर दिया, कितना हो गया 86। कितनों का बच्चों का 86 आंसर आया, 86 के साथ कितने बचे हैं? बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया रवि कुमार, बिल्कुल सही आपका 86, 86 बिल्कुल सही आंसर है। अगला सवाल, एक गांव की जनसंख्या 18,000 से बढ़कर 22,500 हो गई, वृद्धि प्रतिशत ज्ञात कीजिए। सभी आंसर कमेंट करिएगा, वृद्धि प्रतिशत ज्ञात करें। यही सवाल किसी भी तरीके से लाभ हानि से भी आ सकता है प्यारे बच्चों, कि एक व्यक्ति की जो इनकम है वो 18,000 से 22,500 हो गई, तो बताएं कि उसकी इनकम कितने प्रतिशत वृद्धि हुई। क्या इस क्वेश्चन को और तरीके से घुमाना है तो भी बता देता हूं। एक आयत की जो है लंबाई जो है वो अठारह हजार से बढ़कर बाईस हजार पांच सौ हो गई, क्षेत्रफल बढ़ गया है, बताएं कि इसके क्षेत्रफल में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। तो इसका मतलब दोनों में कितने का अंतर आया, उन दोनों में माइनस कर लीजिए, तो अंतर आया पैंतालीस होगा। कितने का आया? पैंतालीस होगा। स्टार्टिंग कितना था कॉस्ट प्राइस? अठारह हजार गुणा सौ, सौ किसका आया आपको पता है परसेंटेज, तीन जीरो दो ये गई एक ये, बोलो समझ आया। इसके बाद नौ से कट जाएगा, नौ पंजे पैंतालीस, नौ दूनी अठारह, दो से जाएगा तो दो पांचे दस, कितना आ गया? पच्चीस प्रतिशत। कितना आ गया प्यारे बच्चों? पच्चीस प्रतिशत। सिया शर्मा पंद्रह बता रहे थे, मुनीश राणा बिल्कुल सही आंसर, बिल्कुल ए ऑप्शन के साथ जाऊंगा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है answer, A option, A option बिल्कुल सही आंसर है। मैं सभी से रिक्वेस्ट कहूंगा कि आप बच्चों क्या करना, आपने डेली प्रैक्टिस करनी है और हमारे साथ यूं ही मैथमेटिक्स की तैयारी करेंगे तो आपके बेस्ट टू बेस्ट क्वेश्चंस जो है तैयारी हो जाएगी। अगला सवाल सिर्फ प्लस करने को दिया है, प्लस करने को दिया है, क्या आंसर होगा? वन सेवेंटी सिक्स दिया था, फिर क्या था आपके पास, क्या दिया था? सॉरी सॉरी आंसर को मत देखिएगा, आप अपना आंसर मिलाइएगा, भगवान देख रहे हैं। बारह पॉइंट पॉइंट सात छः बाद आया आपका जीरो पॉइंट एक सात छः, दो पॉइंट एक सात। अब आपको प्लस करना है प्यारे बच्चे, ये आ गया छः, ये आ गया एक, सत्रह, एक, एक, सत्रह, एक, नौ, एक सौ पचानवे पॉइंट पचपन छत्तीस। कौन सी ऑप्शन है? पचपन, ये है ए ऑप्शन, एक सौ पचपन, सॉरी सॉरी पचपन छत्तीस बिल्कुल सही आंसर है, पचपन छत्तीस। सिया शर्मा ने भी बिल्कुल सही आंसर दिया है। ये Army लेवल का भी मैथ है भैया, बिल्कुल सही आपने पहचाना है। इसी टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, चाहे आप कोई भी क्वेश्चंस देख लीजिए, ये इसी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, Army लेवल का ही है ये भी। आप टेंशन ना लीजिए, आप बस सॉल्व करने की तरफ ध्यान दीजिए, लेवल को छोड़िए, बस आप ये देखिए कि मेरी तैयारी कितनी है, मुझे, मैं ड्राइवर कैसा हूं, मैं कितना कलाकार हूं, मैं कितना फास्ट हूं क्वेश्चंस को करने के लिए, बस ये आप देखिए, आप डेफिनेटली तैयारी हो जाएगी। एक वस्तु की बिक्री पर आरंभिक प्रतिशत लाभ चौहत्तर प्रतिशत था। यदि वस्तु का क्रय मूल्य पचास प्रतिशत से बढ़ जाता है लेकिन विक्रय मूल्य वही रहता है तो नया प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए, नया प्रतिशत लाभ ज्ञात कीजिए। मैं आपको संजय जी मैं यही कहूंगा कि आपको मैं क्वेश्चन समझाऊंगा, आप टेंशन ना लीजिए, बस आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। और दूसरा, डेली आप आठ बजे तैयार रहिए कि मैं रोजाना अपनी जो क्लासेस हैं आठ बजे वो लगाऊंगा ही लगाऊंगा, चाहे मेरे को कुछ भी करना पड़े। तो आपकी एक दिन हफ्ता महीना लगाया तो आपको टोन बन जाएगी पढ़ाई की तरफ, फिर आपकी डेफिनेटली तैयारी होगी मेरे भाई, कोई इशू नहीं है। अब इन्होंने बोला है कि चौहत्तर प्रतिशत लाभ हुआ है, सौ परसेंट होता है हमारा लाभ, चौहत्तर परसेंट लाभ हुआ है, ठीक है। तो लाभ हुआ तो टोटल कितना हो गया, एक सौ चौहत्तर टोटल मिल जाएगा, वन सेवेंटी फोर परसेंट लाभ हुआ है, कितना हुआ एक सौ चौहत्तर, ठीक है जी। सौ रुपया मानकर चलें तो एक सौ चौहत्तर रुपये का लाभ हो गया, ठीक है। आगे बोला है उसका क्रय मूल्य अगर बढ़ जाता है पचास परसेंट बढ़ जाता है, पचास परसेंट बढ़ने का मतलब हो गया एक सौ पचास, ठीक है। विक्रय मूल्य वही रहता है तो नया प्रतिशत लाभ क्या, यानी कि दोनों में कितने का डिफरेंस आया, दोनों में डिफरेंस आया चौबीस का, कितने का आया, चौबीस का आया। और स्टार्टिंग का क्रय मूल्य कितना है, कम वाला डेढ़ सौ, डेढ़ सौ ये हो गया गुणा सौ हो गया, जीरो से जीरो गया, पांच से काट दो, पांच दूनी दस और पांच ये पंद्रह, तीन अठे चौबीस, आठ दूनी सोलह, सोलह प्रतिशत, सोलह प्रतिशत बी ऑप्शन, बिल्कुल मनीष राणा बिल्कुल सही। अगर मैथ वीक है भैया तो आप ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं, आप हमारी, ये हमारी वन टू वन क्लासेस भी होती हैं ऑनलाइन क्लासेस, उसमें आप मैथ को इंप्रूव कर सकते हैं। डेमो लेना होगा तो आप हमारे दिए गए नंबर हैं, नंबर पे संपर्क करिए, आपको वन टू वन क्लासेस भी मिल जाएंगी, उससे मैथ को इंप्रूव करिए। रोजाना क्लासेस लगती है, सिर्फ आप ही को पढ़ाया जाएगा और आपकी बात भी सुनी जाएगी। गूगल मीट या जूम का हम माध्यम लेते हैं और उससे आपकी तैयारी होगी। जल्दी से आंसर निकालें, एलसीएम कैसे निकालेंगे इसका, बहुत ही सिंपल है। क्या आंसर होगा, सबसे पहला नाम किसका आएगा, मैं इंतजार कर रहा हूं, कौन इसका आंसर देगा फटाफट, कौन अपने नाम इस क्वेश्चन को लिखवा लेता है, देखते हैं, जल्दी से लिखिएगा, करिएगा, कौन अपने नाम ये क्वेश्चन करवाता है। सिर्फ एलसीएम निकालना है प्यारे बच्चों, एलसीएम बहुत ही सिंपल है, इस वक्त तक निकल जाना चाहिए था, टाइम हो आया है। जल्दी से प्यारे बच्चों, जल्दी से एलसीएम का आंसर किसका आया फटाफट, अरे यप, पहला नाम किसका होगा, मैं बता देता हूं इसका आंसर बच्चों को नहीं है क्लियर। एलसीएम के लिए एलसीएम इस प्रकार से निकालते हैं, सबसे पहले छोटा टेबल लेते हैं, दो आएगा, यहाँ पर तीस आ गया, यहाँ पर आ गया साठ, दो साठ आ गया, और यहाँ पर कटता नहीं है, सी आ जाएगा, फिर से दो से जाएगा, आ गया पंद्रह, आ गया आता है तो सेम टू सेम आ गया। इसके बाद आपका फिर से दो काटिए, ऑप्शन बिल्कुल सही मनीष राणा, बिल्कुल रही, बिल्कुल सही। वंश शर्मा ने भी बिल्कुल सही आंसर निकाला है, साथ साथ में मनीष राणा शर्मा ने भी निकाला है, राहुल कुमार कुमार का आंसर, सभी का बिल्कुल सही। यही तो हमारी सिलेक्शन है, आप ही है मेरा धन हो भैया, बस एक बार सुक्खू खुश हो जाए, पेपर निकाल दे आपके लिए, फिर देखो आप तमाशा। तैयारी तो भैया मजा है, मजा, सजा मत समझो। तीन से जाएगा, तीन पंजे पंद्रह, तीन पंजे पंद्रह, और ये भी तीन से चला जाएगा, कितना आएगा, तीन, पांच से चलेगा, पांच एकम पांच एकम पांच, पांच एकम पांच, पांच पांच से चलेगा, पांच ये जाएगा। इसको आपको मल्टीप्लाई करिए, अट्ठारह सौ आपका आंसर आएगा। फिर अठारह सौ, बिल्कुल सही सिया शर्मा, बिल्कुल सही आंसर। आज की क्लास कैसी लगी जरूर बताइएगा मुझे, मगर अभी नहीं, जब क्लास खत्म हो जाएगी उसके बाद कमेंट करिएगा कि क्लास में मजा आया कि नहीं। नेहा ने तीस प्रतिशत छूट पर तेरह सौ रुपए में एक पुस्तक खरीदी, मतलब तेरह सौ की किताब खरीदी उसने तीस परसेंट छूट में, तीस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया, फिर बाद में उसने तीस प्रतिशत के लाभ पर बेच दिया, तो बताओ उसने कितने रुपया कमाया, क्या प्रॉफिट खा लिया उसने, क्या ले लिया। बहुत ही सिंपल है, तेरह सौ रुपए की किताब थी, पहले तो आप उसको क्या देखिए उसने कितने रुपए में बेचा है। देखिए मैं कैसे इसको सिंपली भाषा में बताऊं, तीस प्रतिशत लाभ लेना है, तेरह सौ की किताब है, कौन आंसर निकाल रहा है पहले मैं तो समझा तो से पहले एक बार वेट तो कर लूं, तो आप बोलेंगे कि वेट ही नहीं करते हैं सर, तो हम प्रैक्टिस क्यों करें। प्रैक्टिस तो भैया करनी ही पड़ेगी, ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी प्यारे बच्चों। जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना बेहतर रिजल्ट, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस उतना बेहतर रिजल्ट। जैसे कि एचआरटीसी वाले अगर शिमला रोड लेके जा रहे हैं बस, तो वो कोई लर्नर लाइसेंस वाला नहीं लेके जा रहा। जो भी नया ड्राइवर होता है उसको लोकल एरिया में ही घुमाया जाता है, लॉन्ग रूट में नहीं डाला जाता। लॉन्ग रूट में तो सिर्फ तबाही वाले ही जाते हैं, एक्सपीरियंस्ड।
इसका सही आंसर क्या होगा? डी ऑप्शन दे रहे हैं बब्बू मान, जीरो। सभी से रिक्वेस्ट रहेगी आंसर दें, आंसर दें। 390 मुनीष शर्मा, 390 मुनीष शर्मा का बिल्कुल सही आंसर, 390। 1300 अक्षय शर्मा ने भी आए हैं, मुबारक हो भैया आपके आने के लिए भी। ये भी हमारे एक पुराने स्टूडेंट हैं, थोड़ा सा लेट आते हैं, क्या करें, तेरह तेरी एक सौ उनहत्तर, बेचारे नौकरी से हैं, नौकरी भी सरकारी, क्या करें बेचारे, दोनों में डिफरेंस आएगा 390 का। 390 रुपए जो है वो इसका सही आंसर, 390। वंश शर्मा का भी बिल्कुल अच्छा आंसर है। टाइम इशू सर, भैया नौकरी लगी पता, ऐसी होती है ये नौकरी, Army की करनी है ना तो ऐसे ही होगी। अपना हाल चाल सुनाते रहें प्यारे बच्चे, हाल चाल सुनाते रहें अक्षय। अगला सवाल, 12 व्यक्ति एक्स दिनों में एक काम पूरा कर सकते हैं। अब 8 व्यक्ति या अतिरिक्त व्यक्ति और कार्यरत हैं, पूरा काम 60 दिनों में पूरा हो गया, तो एक्स का मान ज्ञात करें, एक्स का मान ज्ञात करें, यानी कि एक्स की वैल्यू बतानी है। 7 नंबर सवाल है, कितना सही है कितना गलत है चेक कीजिए। रिक्वेस्ट रहेगी मेरी कि इस क्लास को जो है आप शेयर जरूर करें और जब आपकी क्लास कंप्लीट हो जाए जरूर अपने दोस्तों में जो है भी शेयर करें और कमेंट करें आज की क्लास के लिए फीडबैक कि आप क्या चाहते हैं इस क्लास से, कि इस क्लास में क्या चेंजिंग होनी चाहिए। एमडीएच, बिल्कुल भैया एमडीएच मसाले। तो मैं बता देता हूं कि इसमें गिवन था सारा का सारा, 12 आदमी किसी काम को एक्स दिन में, यानी कि डी दिन में, मैं एक्स की जगह डी मान रहा हूं भैया, ठीक है, आपको भी समझ आएगा। करते हैं तो 20 आदमी, 20 कहां से 8 और आगे तो 20, 12 में 8 डले तो 20 हो गए, वो 60 दिन में कर रहे हैं, बस 12 एकम बारह, बारह पंजे साठ, डी बराबर है। तो ज्यादा तो सोचना ही नहीं था, और मनीष शर्मा ने तो सोचा ही नहीं और धड़ल्लेदार आंसर दे दिया। अक्षय शर्मा ने भी आंसर दिया, मनीष शर्मा का पहला था, दूसरे नंबर पर राहुल कुमार का आंसर बहुत अच्छा है, सिया शर्मा का आंसर है, अक्षय शर्मा का है, मनीष शर्मा, ये शर्मा वाले आजकल पता नहीं क्यों जाग गए, सभी शर्मा शर्मा आ गए हैं यहाँ पे आजकल क्लासेस में, बहुत बढ़िया, अच्छा है, अच्छी बात है। 8 नंबर सवाल, आज का 8 नंबर सवाल बताइएगा, चार ह-, अड़तालीस हजार सात सौ पचास रुपए की धनराशि 16% वार्षिक दर पर किसी गैर अवधि वर्ष, यानी नॉन लीप ईयर है, तो 73 दिन के लिए दी गई है, 73 दिन के लिए, तो बताइएगा साधारण ब्याज सिंपल इंटरेस्ट क्या होगा। ओके ओके भैया, फ्री होते हैं तो क्लास में आ जाता हूं, बहुत अच्छी बात है, क्लास में आइए, आपका स्वागत है। और हम अपने बच्चों को वैसे भी याद करते हैं, जब आप घर आए तो जरूर आप भी अपने इंस्टीट्यूट में भी मिले, से भी मिले, बात भी करें, ये भी कुछ अपनी बातें जो हैं तर ताजा हो जाती हैं, और तो क्या है। 1560 के साथ जा रहे हैं और आपको पता है आपका आंसर बिल्कुल सही है, 1560, 1560 बिल्कुल सही आंसर है। सिया शर्मा ने भी बिल्कुल साथ साथ में आंसर निकाला है, बहुत बढ़िया। 1560, 73 दिन का मतलब साल में कन्वर्ट कर लो, तिहत्तर बटा तीन सौ पैंसठ, ठीक है, तीन सौ पैंसठ, तिहत्तर एकम तिहत्तर, तिहत्तर पंजे एक सौ पैंसठ। अगर महीने दिए होते तो बटा बारह कर लेना प्यारे बच्चों, ठीक है, ज्यादा टेंशन नहीं लेनी, मैं तो बोलता ही नहीं टेंशन लो, ठीक है। और फिर उसके बाद P into R into T formula लगा दो, पी ये हो गया, आर क्या आ जाएगा 16%, टाइम कितना आ जाएगा एक बटा पांच, और ये आ गया आपका सौ, जीरो से जीरो गया, दो से काटो तो पंजे दस, थोड़ा पांच से पांच, पांच नौ पैंतालीस, पैंतीस, पच्चीस, पाँच से फिर से जाएगा, पाँच एक पाँच, चालीस, पच्चीस, आठ पाँच चालीस, चार, आठ नौ बहत्तर, चार छिहत्तर, सात आठ, आठ और सात, पंद्रह सौ साठ। इसका बिल्कुल सही। रजनीश राणा भी आए हैं हमारे क्लास में, स्वागत है आप सबका प्यारे बच्चों, स्वागत है। थोड़ी सी क्लास में आप रजनीश जी लेट हो गए हैं, पर इस क्लास को एक बार फिर से प्ले करके जरूर देख लीजिएगा। बहुत ही अच्छे आज के जो हैं वो क्लासेस जो है हमने ली हैं या आपके अनुसार जो है बनाई थी आपके लिए स्पेशल। माया और मीरा की वर्तमान आयु एज से जुड़े हुए हैं। माया और मीरा की वर्तमान आयु का अनुपात है छह अनुपात पांच और पंद्रह साल बाद ये नौ अनुपात पंद्रह हो जाएगा। पंद्रह साल याद रखिएगा हो जाएगा। तो मीरा की आयु बतानी है, जल्दी से कमेंट करिएगा। पहले आंसर निकालने वाले विशेष व्यक्ति कौन है? विशेष, ओह शिट, अक्षय नहीं मानते हैं भैया, अक्षय ने नहीं माना और अक्षय ने आंसर साथ में ही दे दिया है। बहुत अच्छा, बहुत ही बढ़िया। मिश्राना का भी साथ साथ में आ गया है, बहुत बढ़िया और बहुत ही अच्छा। मैं आपको एक ट्रिक दूं, छह पांच लिखो, पंद्रह साल साइड में लिखो, नौ आठ करो। मीरा और माया है, ये मीरा और ये माया, माया एम एम से था इसलिए मैंने क्या है। अब पूछा किसका है? मीरा का। मीरा का क्या आ गया? छह, ये आ गया छह गुणा पंद्रह, बदला अनुपात माइनस कर लो, ठीक है, नौ माइनस आठ, क्रॉस मल्टीप्लाई में भी माइनस कर दीजिए, नौ आठ के अड़तालीस, नौ पंजे पैंतालीस, अड़तालीस माइनस पैंतालीस, छः गुणा पंद्रह, यहाँ से एक आ गया और पैंतालीस तीन ही आ गए, तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह और पाँच छः के अरे एक, छः आ गया, पंद्रह आ गया, क्या ये तो आ गया इस मेथड से, मेथड ही खराब हो गया क्या सर? ओ मैंने तीस निकाल दिया, मेरे ख्याल से मैंने क्या निकाल दिया, माया पहले लिया, क्या ले लिया मेरे, वैसे ठीक है, क्या है, एक और ले लेता हूँ साइड में, नाराज मत होइएगा, नाराज मत होइएगा सर, बूढ़ा हो रहा है थोड़ा। डी ऑप्शन ही है, पच्चीस ही था आंसर, थोड़ा सा स्पेस बना लेता हूँ मैं, फिर आपको दिखाता हूँ एक और। ये मैंने निकाल दिया है बच्चों माया का, माया पूछा था, हाँ ये माया का था, ठीक है, मीरा का अब निकाल रहा हूँ, क्या गया मीरा, तो क्या करना था हमने, मीरा का कितना आया था, यहाँ पर उल्टा लिख दिया है इस वजह, माया पहले था फिर मीरा था, ठीक है, मीरा का कितना आ गया पांच, रेशो पांच आनी थी, फिर पंद्रह आना था, बदला अनुपात माइनस करना बच्चों, और क्रॉस में भी माइनस कर लेना। एक बार इस ट्रिक को देख लो, बड़ा ही तगड़ा आपको एहसास आएगा। पांच गुना पंद्रह गुना एक बटा तीन, तीन पंजे पंद्रह और पांच पंजे पच्चीस, करेक्ट आंसर जो है वो पच्चीस वर्ष आएगा। अरे भैया मैं क्या करूं रजनीश जी, माया और मीरा पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाती। दस नंबर सवाल जल्दी से आंसर करें, और मैं कहूंगा जिनका मैथ ढीला है सबसे पहले ये क्वेश्चन तो लगाइए आप, क्योंकि हमारे आ, मिक्स होते हैं, ठीक है, मगर एक बार आप सब्जेक्ट वाइज यानी कि चैप्टर वाइज भी अपने आप को पक्का करें कि फलाना चैप्टर पढ़ा, फलाने की तैयारी हुई कि नहीं हुई। अगर आपको अपनी तैयारी करनी है, चेक करना है, हमारे मॉक ले सकते हैं आप Vijaypath education government preparation app के ऊपर, एक साल तक वैलिड रहते हैं, बहुत से क्वेश्चंस डाल रहे हैं, डेली टू डेली अपडेट कर रहे हैं।
साल का एक रुपए से भी कम है चार्ज है, मेरे ख्याल से पचास साठ पैसे पड़ता है एक, एक दिन का खर्चा आपका। तो आप ले सकते हैं मॉक टेस्ट सीरीज के लिए। टेस्ट सीरीज लीजिए, कोर्स नहीं लेना है तो, और कोर्स लेते हैं तो नोट्स और बुक्स मटेरियल सारा वीडियो कोर्स मिलता है हमारे यहाँ से, सब कुछ मिलता है। करेक्ट आंसर आ गया है, बिल्कुल सही सिया जी, आपका भी आंसर सही है। आप बोलेंगे मेरा नाम नहीं आता, आपका भी आएगा। अक्षय शर्मा ने सबसे पहले आंसर दिया था और सी ऑप्शन 64 इसका सही आंसर है, बिल्कुल सही है। और आप बहुत देर तक बने रहे, फर्स्ट टाइम हमारी क्लास में आए हैं, आपका बड़ा बड़ा हमारे लिए धन्यवाद कि आप हमारे साथ जुड़े हैं। मान लेते हैं कि उसकी जो साइड है वो एक्स सेंटीमीटर है, घन की यानी कि क्यूबॉइड की बात कर रहे हैं, क्यूब की सॉरी, वो ट्वेल्व इंटू ए मान लेते हैं इज इक्वल टू फोर्टी एट के बराबर दिया था, ठीक है। ए इज इक्वल टू फोर हो जाएगा, फोर्टी एट ट्वेल्व बारह चौके अड़तालीस, ए साइड आ गई चार, और आयतन यानी कि वॉल्यूम निकालना था तो साइड का क्यूब होता है इसका फॉर्मूला, तो यानी कि चार का क्यूब तो चौसठ हो गया, सिक्सटी फोर चौसठ। कैसे थे आज के क्वेश्चन, कितने आपके सही रहे कितने गलत रहे, जरूर कमेंट करिएगा, कितने नंबर आए। अब हमारा जो है वो जीके की क्लास शुरू होगी, जो कि इंडिया स्टैटिक जीके है। इंडिया स्टैटिक जीके की क्लास शुरू होने जा रही है। सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अपने दोस्तों और मित्रों में जरूर इस क्लास को शेयर करिएगा। पांच बटा पांच, आपने पांच के क्वेश्चन दिए थे इसलिए पांच बटा पांच ने और भी दिए थे भैया, आप उन क्वेश्चंस के साथ भी बने रहिए, साथ साथ में बने रहिएगा। मजा तो तभी आएगा जब आप क्लास लगाएंगे। सभी से रिक्वेस्ट रहेगी रोजाना अपने दोस्तों में भी शेयर करिएगा इस क्लास को। पहले सवाल को लेकर आया हूं बच्चों, which state of India is leading in solar energy generation? Bharat का कौन सा राज्य सौर ऊर्जा उत्पादन में अग्रणी है, यानी कि सौर ऊर्जा का पूरा उपयोग कर रहा है, कौन सा राज्य है? जल्दी से कमेंट कर सकते हैं वीडियो के साथ साथ में, वीडियो को साथ साथ में बताइएगा। गुजरात के साथ जा रहे हैं, जल्दी से आंसर करें, गुजरात के साथ जा रहे हैं, क्या है आपका आंसर, क्या कहती है आपकी साइंस? आंसर साथ साथ में देते रहो प्यारे बच्चों, सभी आंसर साथ साथ में देते हैं तो ही मुझे पता लगेगा आपकी साइंस क्या कहती है। करेक्ट आंसर देख लेते हैं, बी ऑप्शन राजस्थान। राजस्थान जो है बी ऑप्शन बिल्कुल सही ऑप्शन है, राजस्थान। सुन लीजिएगा, 30 जून 2020 तक का है, ये आंकड़ा लिया था हमने, वहां से कहा है। क्षमता के आधार पर जो है भारत में सौर ऊर्जा का उत्पादन शीर्ष क्रमशः सबसे पहले कौन है? कर्नाटक है, इतने मेगावाट है, राजस्थान इतने मेगावाट है, तमिलनाडु इतने मेगावाट है, तेलंगाना इतने मेगावाट, आंध्र प्रदेश इतने। ये विकल्पों में नहीं था इसलिए हमने उठाया था राजस्थान जी उत्तर में, पर ऐसे सबसे ज्यादा जो है वो कर्नाटका है, याद रखिएगा कर्नाटका। वंश शर्मा बोले नेट स्लो, कोई इशू नहीं है भैया, अपना आंसर मैच करिए, नेट नाम से क्या रखा है, नाम का कोई। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा कर टैक्स भारत में प्रत्यक्ष कर नहीं है? डायरेक्ट का पूरा जो इन्फ्लुएंस टैक्स नहीं है, कौन सा टैक्स जो है वो प्रत्यक्ष कर नहीं है? जल्दी से अपना आंसर कमेंट करिए। प्रत्यक्ष कर, सेकंड सवाल है, जीएसटी के लिए तो नहीं बोल रहे हैं, या इनकम टैक्स, या मिनिमम अल्टरनेट टैक्स, या कॉर्पोरेशन। सी लग रहा है, देख लेते हैं, लगता तो बहुत है हमको भी। ए ऑप्शन बच्चों जीएसटी, सी नहीं है, ए ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन है प्यारे बच्चों, ए ऑप्शन। देखिए प्रत्यक्ष कर वे कर है जिसे, जिसमें कर का प्रारंभिक भुगतान करने वाला व्यक्ति ही कर का अंतिम भार वहन करता है, अर्थात प्रत्यक्ष कर में कर के भार को दूसरे पर टालने की संभावना नहीं होती। कारण आयकर, निगम कर, संपत्ति कर इत्यादि। ध्यातव्य है कि माल और सेवा कर यानी कि जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है। कनाडा की तरह भारत में भी एक दोहरी जीएसटी यानी कि सीजीएसटी और एसजीएसटी प्रणाली एक दो हजार सत्रह से शुरू हुई है, एक जुलाई दो हजार सत्रह। तो ये भी याद रखिएगा जीएसटी कब से शुरू हुआ। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में कौन सा हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत शैली के लिए प्रसिद्ध तबला वादक नहीं है? याद रखिएगा तबला वादक नहीं है प्यारे बच्चों, कौन जो है वो तबला वादक नहीं है? सभी साथ साथ में बताइएगा, तबला वादक नहीं है। करेक्ट आंसर रहेगा डी, अजमत अली। अजमत अली जो है वो बिल्कुल सही आंसर रहेगा, डी ऑप्शन होनी थी। मुनीश राणा ने उठाया आंसर, बहुत अच्छे से उठाया आंसर, बहुत बढ़िया आंसर है। मुनीश राणा ने उठाया डी ऑप्शन, डी ऑप्शन जो है आया है, बहुत बढ़िया। अगला जाने से पहले बता देता हूं, एक जाकिर हुसैन, लतीफ अहमद और स्वपन चौधरी जो है ये तबला वादक है, जबकि अजमत अली खान जो है एक प्रसिद्ध सरोद वादक है। अजमत अली क्या है? सरोद वादक है, जिन्होंने भारत सरकार द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में कला क्षेत्र में जो है भूषण पुरस्कार भी से भी सम्मानित किया है। प्यारे बच्चों इसकी डिटेल जरूर नोट कर लीजिएगा कॉपी पेंसिल में, याद रखिएगा। नेक्स्ट, इस व्यक्ति को भारतीय फिल्म उद्योग के जनक भी कहा जाता है? बहुत ही सिंपल सवाल है। फिल्म जगत का जो है का जनक कहा जाता है। चेतन कौशल भी आंसर देने पर उन्होंने कर दिया, डी ऑप्शन दे दिया है। अमिताभ बच्चन के साथ चलेगी, क्या हो गया भैया? दादा साहेब फाल्के, दादा साहेब फाल्के बिल्कुल सही। अक्षय राणा बिल्कुल सही आंसर है। दादा साहेब फाल्के भारतीय फिल्म उद्योग के जो है जनक माने जाते हैं। अमिताभ बच्चन बिल्कुल गलत है, कहीं पे भी मैच नहीं करता, क्योंकि आप आज की यूथ हो तो समझते हो कि अमिताभ बच्चन ही बूढ़ा आदमी है, इससे भी पुराने पुराने भी होते थे, प्राण होता था एक, क्या अमरीश पुरी हुआ करते थे, ये याद रखिएगा। चलो स्टार्ट करता हूँ। दादा साहेब फाल्के को भारतीय उद्योग के जनक के रूप में जाना जाता है। दादा साहेब फाल्के का नाम राज गोविंद फाल्के था। नाम क्या था? धुंडीराज गोविंद फाल्के। का जन्म जो है वो महाराष्ट्र के नासिक में के निकट त्र्यंबकेश्वर महादेव मंदिर है, ये शिव जी भगवान का, वहां पर हुआ है। कब हुआ था? अठारह सौ सत्तर में हुआ था। दादा साहेब फाल्के द्वारा पहली निर्देशित फिल्म का नाम था, इन्होंने द्वारा जो पहली फिल्म थी उसका नाम था हरीश चंद्र। ये पहली फिल्म भी है, याद रखिएगा, हरीश चंद्र, जो कि इन्होंने ही द्वारा जो है बनाई गई थी। प्रसिद्ध गणितज्ञ श्री निवास रामानुज का जन्म कहाँ पे हुआ? ये मैथमेटिशियंस हैं रामानुज का, बताएं आप का जन्म स्थान कहाँ, जन्म स्थान बताना है इनका कहाँ का है। एबीसी चार ऑप्शंस हैं प्यारे बच्चों, सोचने का मैं समय देता हूं। वीडियो में अगर आप नए हैं तो मैं बता दूं, रोजाना हमारी आठ बजे ये क्लास शुरू होती है। आठ बजे से हम लगातार क्लास जो है लेते हैं और लंबी क्लास जाती है, और जब क्लास खत्म हो जाए तो जरूर इस क्लास की फीडबैक दीजिए। इंडो वो रोड में है, जन्म स्थान है। श्रीनिवास यानी कि अयंगर रामानुज एक महान भारतीय गणितज्ञ हैं। इनको आधुनिक काल में महानतम गणितज्ञ यानी कि विचारकों में गिना जाता है। इनका जन्म जो है अठारह में तमिलनाडु में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? तमिलनाडु में। ये जगह कोयम्बटूर के इरोड जगह नामक गांव है, ये गांव का नाम है इरोड, इसलिए आपको थोड़ी सी तकलीफ हुई। और गणित दिवस, गणित दिवस जो है 22 दिसंबर को यानी कि इनके जन्मदिन पर ही मनाया जाता है। याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट दिवस है गणित दिवस। किसकी यादगार में कब और कहां मनाया जाता है, कहां पैदा हुए थे, याद रखिएगा। अनु ठाकुर जी, बहुत ही अच्छा एक सवाल है ये। पाकिस्तान के किस प्रांत में प्राचीन सभ्यता का स्थल मोहनजोदड़ो स्थित है? पाकिस्तान के किस प्रांत में प्राचीन सभ्यता का स्थल मोहनजोदड़ो स्थित है? जल्दी से कमेंट करिएगा। पाकिस्तान के कौन से प्रांत में जो है मोहनजोदड़ो स्थित है? सही आंसर क्या होगा? वो होगा सी ऑप्शन, सिंध प्रांत। सिंध प्रांत में जो है इसका सही आंसर होगा सिंध प्रांत। मोहनजोदड़ो जो है वो सिंधी भाषा यानी कि मृतकों का टीला होता है, इसका मतलब मोहनजोदड़ो का अर्थ। और ये पाकिस्तान के सिंध लरकाना जिले में सिंधु नदी के दाहिने तट पर स्थित है। और इसकी खोज जो है राखल दास बनर्जी ने जो है 1922 में की थी। वृद्ध स्नानागार मोहनजोदड़ो की सर्वाधिक महत्वपूर्ण सार्वजनिक स्थल है। केंद्रीय खुले प्रांगण के बीच जो है जल कुंड और जलाशय भी बने हुए मिले हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। यहां से बच्चों मैं कहूंगा और वीडियो को देखने वाले सभी दर्शकों को कहूंगा एक बार इन सभी क्वेश्चंस को नोट भी कर लें विद डिटेल। सात नंबर सवाल है, प्रथम और चौथे जैन तीर्थकर के जन्म स्थान के रूप में मान्यता प्राप्त पवित्र शहर का नाम बताइए। कौन से शहर में पहले और चौथे तीर्थकर पैदा हुए थे? ए बी सी डी चार ऑप्शंस, वाराणसी, द्वारका, अयोध्या या गया। करेक्ट आंसर रहेगा वो है अयोध्या, क्योंकि आजकल अयोध्या का बहुत ही राम मंदिर के लिए प्रचलित हुआ है। याद रखना चाहिए अयोध्या। जैन धर्म के पहले तीर्थकर कौन थे? ऋषभ देव थे। और चौथे तीर्थकर कौन थे? अभिनंदनाथ। इनका जो जन्म स्थान है वो अयोध्या यानी उत्तर प्रदेश में ही हुआ है, याद रखिएगा। और जैन धर्म के टोटल तीर्थकर 24 हुए हैं और 24वें अंतिम तीर्थकर कौन थे? महावीर स्वामी थे। कौन थे? महावीर स्वामी 24वें तीर्थकर हैं। देखिए कितने क्वेश्चंस हैं और कितने आंसर मिलते हैं एक डिटेल में। इसीलिए आपके लिए यूट्यूब पर इकलौती ऐसी क्लास जो है मैं ये लेकर आ रहा हूं जिसको आपको डिटेल वाइज जो है नॉलेज मिले। आर्यभट्ट और कालिदास गुप्त शासक के दरबार में थे। किस गुप्त शासक के दरबार में थे आर्यभट्ट और कालिदास? कुमारगुप्त प्रथम, चंद्रगुप्त प्रथम, समुद्रगुप्त या स्कंद? करेक्ट आंसर रहेगा B option Chandragupta. B option Chandragupta द्वितीय के शासक के दरबार में ये तो मैं बता देता हूं इनकी डिटेल्स। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नाम से भी जाना जाता है इन्हें। आर्यभट्ट और कालिदास चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार से ही सब की अनुश्रुतियां हैं कि चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नौ विद्वानों को, कितने विद्वान? नौ विद्वानों की एक मंडली निवास करते थे, यानी नौ बंदे रहते थे जिनको हम नवरत्न भी कहते थे। में ये दोनों जिनका नाम क्या था? कालिदास, धनवंतरी, क्षपणक, अमर सिंह, शंकु, बेताल भट्ट और भट्ट पर बार मिहिर, वररुचि जैसे विद्वान शामिल। देखिए नौ विद्वान है कि नवरत्न, सबके नाम आपको याद होने चाहिए। पेपर में पूछे जाने वाले सवाल जो कि SSC जीडी के लिए ये सवाल स्पॉन्सर थे।
ये सवाल मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे SSC जीडी के लेवल। ये देखिए आपका सवाल उठाया है 2019 की शिफ्ट में आया हुआ है एमटीएस में। मशहूर भारतीय मठों के संदर्भ में निम्नलिखित में कौन सा युग्म सही नहीं? तवांग जो है वो अरुणाचल प्रदेश में पढ़ाया है, और की कहाँ पर है? हिमाचल प्रदेश में है, और सुमेर टिक सिक्किम में है, और घूम जो है वो जम्मू कश्मीर में है। और देखिए ये ही गलत है, ये गलत है, डी ऑप्शन इसका सही आंसर रहेगा कि युग्म सही नहीं है, ये युग्म नहीं है, दूसरे युग्म याद रखी ले लो, बहुत बढ़िया रहेगा, बहुत बढ़िया रहेगा। ये देखिए मठ कहाँ है? पश्चिम बंगाल। गोम्पा मठ कहाँ है? हिमाचल की गोम्पा, याद रखिएगा। तवांग कहाँ पे है? अरुणाचल प्रदेश। एक मठ कहाँ है? सिक्किम में है। यानी कि स्पष्ट है कि मठ जो है वो जम्मू में नहीं है बल्कि पश्चिम बंगाल में है। कहाँ पे है ये? वेस्ट बंगाल में है, पश्चिम बंगाल में बच्चों। इसलिए हमारा ये क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। सभी से मेरी रिक्वेस्ट रहेगी वीडियो को अंत तक देखें और दोस्तों में भी शेयर करें। लास्ट सवाल आज का, असहयोग आंदोलन कब समाप्त हुआ? असहयोग आंदोलन कब समाप्त हुआ? असहयोग आंदोलन कब समाप्त हुआ? उन्नीस सौ पच्चीस, बाईस या बीस? करेक्ट आंसर रहेगा उन्नीस बाईस, सी ऑप्शन उन्नीस सौ बाईस इसका सही आंसर है प्यारे बच्चों। इसकी डिटेल बता देता हूँ। चार फरवरी उन्नीस सौ बाईस को चोरा चोरी कांड हुआ था, तो गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापिस लिया था। असहयोग आंदोलन को वापिस लिया था गांधी जी ने। चोरा चोरी कांड जो कि रेल, अ, सभी के सभी जो कर्मचारी थे, पुलिस वाले थे, उनको जला दिया था। चोरा चोरी कांड यानी कि चोरा चोरी जगह पर हुआ था, इसलिए फिर ये असहयोग आंदोलन समाप्त किया था गांधी जी के द्वारा बाईस में। इसके बाद आते हैं हमारे जनरल साइंस से जुड़े हुए सवाल। जनरल साइंस की क्लास में आपके लिए फिर से मैं कहूंगा कि बने रहिएगा यूट्यूब पर हमारे साथ, इसी चैनल पे बेहतर से बेहतर आपकी तैयारी के लिए Vijaypath Education तैयारी करवा रहा है। रोजाना हमारे साथ जुड़िए हमारी क्लासेस में। पहला सवाल, ट्रांसफार्मर किसे परिवर्तित करने की है? तब ट्रांसफार्मर किसे बदलता है, किस चीज में बदलता है? यानी कि डीसी को एसी में, लो वोल्टेज को डीसी को हाई वोल्टेज में, लो वोल्टेज एसी को हाई वोल्टेज एसी में, mechanical energy, electrical energy. C answer रहेगा एसी को एसी में ही बदलता है, मगर लो वोल्टेज को हाई में बदलता है, तो हम ट्रांसफार्मर का उपयोग करते हैं। बहुत बहुत बढ़िया। ट्रांसफार्मर कम वोल्टेज को एसी से उच्च एसी में बदलता है। अगला सवाल, पार्सेक डैश के मापन की एक इकाई है। सभी से रिक्वेस्ट रहेगी अपना अपना आंसर जो है ना वो फटाफट करते रहें। बहुत ही अच्छे आंसर दे रहे हैं अक्षय शर्मा का आंसर, चेतन कौशल का, ठाकुर का बहुत ही अच्छे आंसर आ रहे हैं, काजल शर्मा का आ रहा है, बहुत बढ़िया आंसर सभी दे रहे हैं। करेक्ट आंसर देखते हैं, पार्सेक यानी कि लंबाई की सबसे बड़ी इकाई है। पार्सेक जो है लंबाई की सबसे बड़ी इकाई यानी कि यूनिट है। याद रखिएगा खगोलीय दूरी है लंबाई मापने की सबसे बड़ी, जैसे मैंने आपको बताया सबसे लंबी इकाई है, और पार्सेक लगभग तीन वर्ष के बराबर होती है। पार्सेक वर्ष दूरी वजह से का वे मात्रक होता है जो कि निर्वात में प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी के बराबर होता है। तो कई बार पेपरों में क्या होता है बच्चों, ये यूनिट्स भी पूछ लेते हैं, एक प्रकाश वर्ष कितने के बराबर है या एक पार्सेक कितने के बराबर है। आपको ये भी लर्न करना चाहिए क्योंकि ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपके लिए। तीसरा सवाल, जो वाहन की चाल मापता है वो क्या कहलाता है? यानी कि तो आपकी गाड़ी में या बाइक स्कूटर लगे हैं, कैसे लगे हैं, क्या नापते हैं? करेक्ट आंसर रहेगा बी, वो है हमारे ऑडोमीटर, पथ मापी, यानी कि कितना हमने रास्ता जो है कवर किया है, पथ मापी, ऑडोमीटर, पथ मापी यानी कि ऑडोमीटर एक वैज्ञानिक उपकरण है, पहिए वाली गाड़ी द्वारा चली गई दूरी को, पहिया जितनी भी गाड़ी तय करता है, जबकि वायुमंडलीय दाब बैरोमीटर से मापा जाता है, याद रखिएगा, और क्रोनोमीटर से जल यानों दिशा को मापते हैं, और वायुमंडलीय दाब का जो एसआई मात्रक है बार है, क्या है बच्चों, बार है, और एक बार जो है वो ten raised to five ton पर मीटर स्क्वायर के बराबर है। बहुत बढ़िया आंसर है, बहुत ही आज दूरी का सूत्र क्या है, दूरी का, डिस्टेंस का, जैसे कि हमें बोलते हैं speed is equal to distance over time, distance is speed in time, यही पूछा था स्पीड इन टाइम, इसका A option speed in time, A option जो है बिल्कुल सही। बहुत ही सिंपल सवाल पूछा गया था आपसे, बहुत ही सिंपल सवाल। साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो रहे हैं, यही तो हमारे हर कंप्यूटर के इंपॉर्टेंट है। अब बच्चे लगाएंगे तो ही तो तैयारी करेंगे ना। याद रखिएगा, गति कर रहे पिंड की गति को प्रारंभिक स्थान से एक गति के समापन स्थान के बीच के अंतराल की दूरी कहा जाता है। ये एक अदिश राशि है, याद रखिएगा, यानी कि स्केलर क्वांटिटी है, और दूरी का जो है वो चाल गुना समय या गति गुना है। तीस डिग्री सेल्सियस डैश केल्विन के बराबर होता है। तीस डिग्री सेल्सियस कितने के बराबर होता है? तीस डिग्री सेल्सियस कितने के बराबर होता है? क्या रहेगा आपका आंसर? बहुत बढ़िया, चेतन कौशल का आंसर दे रहे हैं ए ऑप्शन तीन सौ तीन के बराबर होता है। इसको कैसे करेंगे? तीस डिग्री में दो तिहत्तर आपने प्लस कर देने हैं, आपको केल्विन में तीन सौ तीन लगभग आ रहा है, यानी कि इसमें तीस डिग्री में कितने प्लस करने थे? दो सौ पॉइंट पंद्रह। हर बार याद रखिएगा दो सौ सत्तर जो है डिग्री सेल्सियस में प्लस कर लो तो डायरेक्ट केल्विन निकल जाता है प्यारे बच्चों। ये है इसका फॉर्मूला, याद रखिए। सवाल छह नंबर, लिखित में से कौन सा एक यौगिक नहीं है? कौन सा यौगिक नहीं है प्यारे बच्चों? सभी साथ साथ में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों में, वीडियो पसंद आई कि नहीं आई और आज की क्लास कैसी लगी आपको जरूर बताइएगा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? बी ऑप्शन, लोहा। लोहा एक यौगिक है क्योंकि वे शुद्ध पदार्थ है जो कि रासायनिक रूप से दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संभोग से बने वो यौगिक होते हैं, जैसे कि कार्बन मोनोऑक्साइड, जैसे carbon oxygen, sodium chloride, sodium chloride, जल, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। जबकि लोहा सिर्फ अकेला है तो ये एक शुद्ध है, रासायनिक तत्व है, ना कि यौगिक है प्यारे बच्चों। सवाल, इनमें से कौन सा रासायनिक परिवर्तन नहीं है? ऊर्जा के लिए कार्बोहाइड्रेट का रूपांतरण, पानी को भाप में परिवर्तित करना, दूध से दही बनना या ताप कोयला। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? सभी अपना अपना आंसर साथ साथ में देते रहिएगा प्यारे बच्चों। करेक्ट आंसर रहेगा वो है बी ऑप्शन, यानी कि पानी को भाप में परिवर्तन करना। कोई भी रसायन नहीं होता है, वो ऑटोमेटिक पानी ही बदल जाता है। ऊर्जा कार्बोहाइड्रेट्स में बदलती है, दूध भी दही में बदलता है, और ताप भी कोयला को, ये सभी पदार्थ जो हैं ये डिटेल है, आप इसको एक बार स्टडी भी करें। और आठ नंबर में आ जाता हूँ, निम्नलिखित में से एक अधातु है, कौन सी एक अधातु है, यानी कि नॉन मेटल है, कौन सी इनमें से एक नॉन मेटल है प्यारे बच्चों? सभी साथ साथ में वीडियो को शेयर जरूर करिएगा और लाइक जरूर करिएगा। करेक्ट आंसर रहेगा बी ऑप्शन, नाइट्रोजन जो है एक अधातु है और सारी धातु हैं, याद रखिएगा। और ये देखिए वे तत्व जो भी अघातवर्ती तन्य नहीं होते, पूर्ण होते हैं, यानी कि अधातु कहलाते हैं, ठीक है।
धात्विक चमक भी नहीं होती, ये धातु की अपेक्षा नरम होते हैं, इनका घनत्व कम होता है, विद्युत ऊष्मा के लिए कुचालक होते हैं, नाइट्रोजन, लकड़ी, hydrogen, helium, carbon, oxygen, bromine, iodine, ये सभी अधातुएं हैं। याद रखिएगा, ये सभी के सभी अधातुएं हैं प्यारे बच्चों। नौ नंबर सवाल आज का, लोहे में जंग लगने के लिए किस अवस्था का होना आवश्यक है? लोहे पर जंग लगने के लिए किस अवस्था का होना आवश्यक है? करेक्ट आंसर रहेगा, बहुत से बच्चों के आंसर सही आ रहे हैं, बहुत बढ़िया है। रमेश कुमार का आंसर सही है, सरोज कुमारी का आंसर बिल्कुल सही है, स, सभी के आंसर बिल्कुल सही जा रहे हैं प्यारे बच्चों, बहुत बढ़िया है, सबके आंसर बिल्कुल सही जा रहे हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया प्यारे बच्चों। डी ऑप्शन, ऑक्सीजन की उपस्थिति में भैया जंग लगता है। इसकी उपस्थिति में जंग लगता है, ऑक्सीजन की उपस्थिति। जब लोहा बनी हुई वस्तु यानी कि नमी हवा के ऑक्सीजन से प्रक्रिया करता है तो फिर उस जंग के ऊपर परत जम जाती है लोहे के ऊपर, उससे लोहे का भी वेट भी बढ़ जाता है भैया, पता नहीं है, बढ़ जाता है। दस नंबर आज का अंतिम सवाल साइंस का, हास्य गैस किसे कहते हैं? कि हंसने वाली गैस कौन सी? जल्दी से अपना आंसर कमेंट करिएगा। हंसने वाली गैस कौन सी है आपके हिसाब से? हंसने वाली गैस कौन सी है? हास्य गैस। करेक्ट आंसर रहेगा ए ऑप्शन, नाइट्रस ऑक्साइड। बहुत ही अच्छी गैस है, लगा दो और सभी को हंसाते रहो, है ना जी। नाइट्रस ऑक्साइड का फॉर्मूला भी याद रखना है आपने। और हास्य गैस यानी कि लाफिंग गैस भी कहते हैं इसको, मीठी हवा या हाइपोट्रस ऑक्साइड के नाम से भी जाना जाता है इस गैस को। अज्वलनशील गैस है, याद रखिए। ये थी आज की क्लास। डेली क्लासेस के लिए, हिंदी इंग्लिश के करंट अफेयर्स के लिए और साथ में न्यूज़पेपर के लिए Vijaypath गवर्नमेंट प्रिपरेशन ऐप को डाउनलोड करें और विजिट करें हमारी फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर और साथ में टेलीग्राम पर और इंस्टा पर हमें फॉलो करें। कॉन्टैक्ट नंबर ये है और साथ में आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे शेयर करें, बात करें। इंडिया जीके हमने डेली क्लास लगा रहे हैं, HP GK की डेली क्लास चल रही है, करंट अफेयर की डेली क्लास चल रही है, मैथमेटिक्स की क्लास चल रही है, जनरल साइंस की क्लास चल रही है, हिंदी की क्लास चल रही है। हर क्वेश्चन जो है वो दस दस क्वेश्चन आ रहे हैं। मेरी क्लास विजय शर्मा मेरा नाम, रोजाना शाम आठ बजे बने रहिएगा इसी चैनल पर। और आज की क्लास लगाने के लिए आप सबका धन्यवाद, वीडियो को देखने के लिए भी धन्यवाद और बने रहिएगा इसी चैनल पर रोजाना शाम आठ बजे। तब तक के लिए अपना खास ख्याल रखिएगा, कल प्यार से मिलेंगे प्यारे बच्चों। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय हिमाचल।